Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, कहने को तो एक नया रिक्रूटमेंट आया हुआ है जिसमें 600 वैकेंसीज हैं, लेकिन गाइस इतना बाहियात डिसीजन है, इतने बेकार यहाँ पर रिक्रूटमेंट की कंडीशंस हैं जिसमें जिस बंदे को जॉब की रिक्वायरमेंट है ना, 600 लोग अगर रिक्रूट हो जाए तो कितना अच्छा हो। लेकिन यहाँ पर टर्म्स कंडीशन ऐसी आईडीबीआई ने डाली है असिस्टेंट मैनेजर की पोजीशन के लिए कि पूरा मूड खराब कर दिया इस notification ने। मैं बता दूं क्या-क्या वो चीजें हैं जो यहां पर नहीं होनी चाहिए थी और इन्होंने डाल दी हैं। देखो 600 वैकेंसीज बहुत बढ़िया, 244 अनरिजर्व की आप ले रहे हो, एससी की वैकेंसीज 190 है, एसटी की 17 है, ओबीसी की 89 है, ईडब्ल्यूएस की 60 है, साथ में पीडब्ल्यूडी के लिए भी वैकेंसीज हैं। तो बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट, आपने वैकेंसीज तो निकाली, लेकिन जॉब किसको देनी है ये भी तो देख लो यहाँ पर। गाइज आप देखकर थोड़ा सा परेशान निराश जरूर होगे, क्योंकि मुझे भी काफी बुरा लगा कि आपको असिस्टेंट मैनेजर की पोजीशन के लिए ग्रेजुएट्स चाहिए, वेल एंड गुड, एक्सपीरियंस की क्या जरूरत यहां पर पड़ी है। आपने डाल दिया 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इससे अच्छा तो होता अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट जो पीजीडीवीएफ का फॉर्म होता है वो आप अगर निकाल देते ना वो वाला प्लान, तो वो ज्यादा ठीक था। इससे कम से कम उसमें आप एक अमाउंट चार्ज कर रहे हो और उसके बाद आप उस बंदे को असिस्टेंट मैनेजर की पोजीशन दे दे रहे हो एक साल ट्रेनिंग कराने के बाद में, वो ठीक है, उसमें फ्रेशर भी अप्लाई कर रहा है, जिसको जरूरत है वो जा रहा है। बाकी जो अमाउंट होता है उसका तो लोन भी हो जाता है, और जब आप जॉब मिल जाए तो यार ये 3-4-5 लाख रुपए के लोन छोटे मोटे मैटर नहीं करते, क्योंकि आपकी प्रोबेशनरी ऑफिसर की जॉब लगी है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि पीजीडीवीएफ का कोर्स है वो ओके है, लेकिन यहाँ पर 2 साल का आपने एक्सपीरियंस डाल दिया, वो भी बैंकिंग फाइनेंशियल इंश्योरेंस सेक्टर में आपका होना चाहिए। और ऊपर से सोने पे सुहागा, मिनिमम एज 21 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम 30 साल। ये है क्या? आप देखो कोई बंदा अगर मिनिमम 21 साल आप एज करो, इसका मतलब 18 साल में ग्रेजुएशन हुआ होगा, 2 साल उसने जॉब की होगी, 19-20 सा, साल में जब वो 21 का कंप्लीट हो रहा है आपके हिसाब से, तब जाकर वो फॉर्म भर देगा। भाई साहब ये क्या बात हो गई, ठीक है। तो ये तो मैटर कहीं पर भी नहीं होना चाहिए था, क्योंकि आजकल जॉब की रिक्वायरमेंट बहुत सारे जो यूथ आईबीपीएस, एसबीआई, एलआईसी अलग-अलग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो हो है उनको सभी को, लेकिन ये फॉर्म ना भर पाना मैं चाहूंगा थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड है, लेकिन आपको निराश नहीं होना है। आगे और भी रिक्रूटमेंट आएंगे, मैं आपको लिस्ट पूरी यहाँ पर एक बार फिर से रिवाइज कराना चाहूंगा, आप ध्यान, ध्यान रख लें। आरबीआई का असिस्टेंट है, दूसरा जो एलआईसी है इसका भी असिस्टेंट है, तीसरा आ, जो आरआरबीज हैं उसमें PO और क्लेरिकल है। तो गाइस अभी तो बहुत एग्जाम आने बाकी हैं, फरवरी मंथ स्टार्ट हुआ है, तो निराश मत हो, तब तक अपनी प्रैक्टिस करें। और एक चीज मैं और कहूंगा कि Current Affairs Funda के मोबाइल एप्लीकेशन पर आप सभी को रीजनिंग कोर्स केवल 299 में मिल जाएगा। तो जिनकी रीजनिंग थोड़ी सी वीक है वो मेंस लेवल के पजल, प्री लेवल के पजल सब कुछ बनाना सीख सकते हैं इस केवल 299 के अमाउंट में। तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक दिया है, प्ले स्टोर पर आप जाओगे, Current Affairs Funda search करोगे आपको ऐप मिल जाएगा, और वहां पर डीआई, ये सब कोर्सेस आपको टू डबल नाइन में मिल रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि आपको इनरोल करना चाहिए। और Current Affairs तो जितने भी साल के 2023 के एग्जाम्स होंगे सभी में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। अब फिर भी जो भी लोग अपीयर कर सकते हैं, यहाँ पर एग्जाम में आ सकते हैं, उनके लिए मैं पूरा notification एक बार एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ कि क्या वैकेंसीज आपको बता दी, eligibility क्राइटेरिया क्या है, qualification, exam pattern, syllabus, experience, salary, तो ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करके बता दे रहा हूँ। लेकिन हाँ, अल्टीमेटली एक बार जाकर ट्विटर पर टैग जरूर कर देना कि आईडीबीआई मतलब ये तुमने बिल्कुल गलत किया यार, ठीक है। आप नॉर्मल रिक्रूटमेंट निकालो जैसे कि सब लोग निकालते हैं, क्या इतनी बड़ी टर्म्स कंडीशन के साथ में आप निकाल लो, ये मुझे भी काफ़ी बेकार लगा, ठीक है। तो ये गाइज इनका है कि एग्जाम जो है ऑनलाइन ये अप्रैल 2023 में करा लेंगे, टेंटेटिवली है, आगे पीछे कोई मॉडिफिकेशन हो भी सकता है। और ये यहाँ पर इन्होंने डाल दिया है अपना एज, और ये आप देख लो कि 1 जनवरी 2023 को आपकी eligibility कंडीशंस पूरी होनी चाहिए, ठीक है। और कोई ऐसा कंडीशन, ऐसा कैंडिडेट जो अपीयरिंग है वो तो वैसे भी नहीं कर पाएगा यार, ग्रेजुएट अपीयरिंग वाले तो वैसे ही बाहर हो गए। अब इन्होंने कहा है ना कि कंडीशन पहले लगा दी कि आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो एक्सपीरियंस तो तभी होगा ना जब आपकी डिग्री पूरी हो जाएगी, ठीक है। 2 साल आपने जॉब कर ली, ऐसा तो नहीं कि डिग्री पूरी नहीं हो 2 साल जॉब कर ली हवा में, ऐसा नहीं हो सकता ना, ये चीज़ यहाँ पर है। तो ये मैंने आपको बता दिया। लेकिन हाँ, एक इनका एल आई सी ये, अ, आईडीबीआई का असिस्टेंट का भी आता है, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, उसमें एक्सपीरियंस वगैरह कुछ नहीं चाहिए होता है, वो नॉर्मल क्लेरिकल कैडर का है। जब वो आएगा उसमें अच्छी खासी वैकेंसीज रहती हैं, वो मैं आपको बता दूंगा, 800, 1000, 1200 तक वैकेंसीज जो है मुझे लग रहा है कि ठीक ठाक सी उसमें हो जाती हैं, ठीक है, और भी ऊपर हो सकती हैं। तो ये यहाँ पर कहा गया है। और एज में मेंशन कर रखा है 21 से 30, और not born earlier than, uh, second of Jan 1993 and not later than January 1, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बता दिया आपको। और वर्क एक्सपीरियंस में मेंशन कर रखा है कि minimum 2 year of experience in bank and financial service including but not limited to micro finance institution, non banking, NBFCs, cooperative bank, RRBs, fintech companies, ठीक है। और ये मेंशन कर रखा है कि 6 महीने से कम का अगर एक्सपीरियंस कहीं पर होगा तो उसको हम बिल्कुल जीरो कंसिडर कर देंगे। अगर आप 5 महीने कहीं पर जॉब कर रहे हो तो आप ये मत मान लेना कि आप 5-5 महीने करके आपने अगर, अ, 5-6 जगह जॉब कर ली तो आप सोचोगे यार मेरा तो 30 मंथ का एक्सपीरियंस हो गया है, मैं 6 अलग-अलग कंपनीज, फाइन-, फिनटेक कंपनीज, अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में काम करके आया हूँ, तो मैं 2 साल का एक्सपीरियंस 24 मंथ का लगा दूँ। नहीं, अगर जब तक एक्सपीरियंस किसी भी कंपनी में 6 मंथ का ना हो तब तक उसको काउंट मत करना, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखी है। आगे आ जाओ, कैरियर प्रोस्पेक्ट्स एंड इमोलमेंट्स क्या क्या हैं आप देख लो कि भाई साहब कौन सी उड़न छू वाली जॉब है यहाँ पर। After joining the bank service as a assistant manager grade A, the extent basic pay currently applicable to assistant manager in grade A that is 36,000 per month in the pay scale. छत्तीस हजार चौदह सौ नब्बे के साथ इंक्रीमेंट है। फिर ये छियालीस चार सौ तीस ये है आपका फिर सत्रह सौ चालीस के दो इंक्रीमेंट है, फिर उनचास नौ सौ दस के बाद में उन्नीस सौ नब्बे के साथ हैं। फिर मतलब बहुत आगे तक इन्होंने सपने दिखा रखे हैं, ठीक है। सत्रह साल का पूरा बता रखा है, ठीक है। तो आप ये यहाँ पर देख सकते हो। इसमें यहाँ पर देख लो क्या क्या और चीज़ें हैं, ये तो आपको समझ में आ गया। बाकी एक बार मैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस बता दे रहा हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस में इन्होंने मेंशन कर रखा है कि ऑनलाइन टेस्ट है, उसके बाद में आपका डीवी होगा, फिर पर्सनल इंटरव्यू है and pre recruitment medical test PRMT वगैरह जो होता है, फिटनेस टेस्ट वगैरह, ये सब चीज़ें हैं, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऑनलाइन टेस्ट में क्या क्या है, चार चीज़ें हैं यहाँ पर, लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश, क्वांट और जनरल इकॉनमी बैंकिंग, ठीक है। तो साठ क्वेश्चन यहाँ पर आपके ये होंगे, लॉजिकल रीजनिंग डीआई एक साथ में है, बाकी इंग्लिश लैंग्वेज, क्वांट और आपका जीए, ये पोर्शन जो है चालीस चालीस और साठ नंबर का जीए। सबसे ज़्यादा जीए साठ नंबर के लोग पूछते हैं, क्योंकि आजकल बैंक में खुद चाहता है कि यार आपका ना करंट अफेयर्स, बैंकिंग अवेयरनेस, ये सब बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। दैट इज़ वाई वो आपको इतने ज़्यादा मार्क्स का यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है। टाइम दो घंटे का मिलेगा, तो आपको ये पेपर क्वालिफाई यहाँ पर करना है। पेपर में क्वेश्चंस बाइलिंगुअल होंगे इंग्लिश को छोड़कर, ठीक है। और कट ऑफ वगैरह बैंक डिसाइड आपकी कर देगा। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल यहाँ पर है, निगेटिव मार्किंग तो वन फोर्थ का आपका निगेटिव जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हो गई। और क्या बताऊँ यहाँ पर, बाकी जो एज रिलैक्सेशन ये तो है ही, ठीक है। जो जो कंडीशन बेस्ड हैं, जैसे कोई एस सी एस टी है तो उसके लिए तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिलेगा ही। और और बार बार उन्हीं चीज़ों को इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कि वर्क वर्क एक्सपीरियंस क्या है क्या नहीं है, तो ये चीज़ें हैं। बाकी जो करंट अफेयर्स वगैरह है वो आप अगर इस एग्जाम में अपेयर करें तो बेस्ट सोर्स आपको Current Affairs Funda बता रहा हूँ। आप इन PDF में इनरोल कर लो और बिंदास अपनी तैयारी करो, क्योंकि जो चीज़ें हैं ना वो बिल्कुल सिंप्लीफाइड तरीके से आपको प्रोवाइड कराई गई हैं, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देखें और अपनी प्रिपरेशन बेहतर करें। Thank you so much guys. और जो नहीं कर पा रहे हैं वो निराश बिल्कुल ना हो, आगे और भी मौके आएंगे, ठीक है। मतलब यही है कि IDBI भी बोलेगा आप जैसे अच्छे स्टूडेंट्स जिनका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, तो वो यही कहेगा कि अगले जन्म में IDBI ना कीजो, यही कहा जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो रियल टैलेंट है ना, मतलब Aspirant तैयारी कर रहे हैं यार, नहीं हो पा रहा है, मुझे भी लगा दुख हुआ मतलब लोगों का कि यार उनका होना चाहिए था, ठीक है। तो चलो कोई बात नहीं, अभी आगे और भी रिक्रूटमेंट आएंगे, मैं आप सभी को उनसे भी अवगत कराऊंगा। Thank you so much guys, please share the video. Thank you, have a good day to all of you. Once again we will meet in the next video. Syllabus वही बैंकिंग का ही है, तो आप जो रीजनिंग पढ़ रहे हो, क्वांट पढ़ रहे हो, जनरल अवेयरनेस पढ़ रहे हो, यही सब बैंक लेवल की आपकी है, ठीक है, बैंक PO लेवल की। Thank you guys once again.